आज हम देखेंगे परिमेय संख्याओं के तत्समक और प्रतिलोम के उदाहरण। ऋण छह बटे सात के योज्य प्रतिलोम यानी एडिटिव इनवर्स और गुणात्मक प्रतिलोम यानी मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स का गुणनफल ज्ञात कीजिए। यदि किन्हीं भी दो परिमेय संख्याओं यानी रैशनल नंबर्स का योग करने पर परिणाम शून्य आता है तो दोनों परिमेय संख्याएँ एक दूसरे की योज्य प्रतिलोम कहलाती है। तो क्या आप बता सकते हैं कि ऋण छह बटे सात का योज्य प्रतिलोम क्या है? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही। चूँकि ऋण छह बटे सात धन छह बटे सात बराबर शून्य है, इसलिए ऋण छह बटे सात का योज्य प्रतिलोम छह बटे सात है। इसी तरह यदि किन्हीं भी दो परिमेय संख्याओं का गुणन करने पर परिणाम एक आता है तो दोनों परिमेय संख्याएँ एक दूसरे की गुणात्मक प्रतिलोम कहलाती है। चूँकि ऋण छह बटे सात गुणा ऋण सात बटे छह बराबर एक है, इसलिए हम कह सकते हैं कि ऋण छह बटे सात का गुणात्मक प्रतिलोम ऋण सात बटे छह है। क्या आप बता सकते हैं कि यहाँ हमने ऋण चिन्ह यानी निगेटिव साइन का स्थान क्यों नहीं बदला? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही, क्योंकि ऋण छह बटे सात का गुणात्मक प्रतिलोम सात बटे ऋण छह है, लेकिन इसके अंश यानी न्यूमरेटर और हर यानी डिनोमिनेटर दोनों को हम ऋण एक से गुणा करेंगे तो संख्या के मान में परिवर्तन नहीं होगा और हमें प्राप्त होगा ऋण सात बटे छह। ध्यान रहे, साधारणतः हम ऋण चिन्ह अंश के साथ दर्शाते हैं। अब हम ऋण छह बटे सात के योज्य प्रतिलोम छह बटे सात और गुणात्मक प्रतिलोम ऋण सात बटे छह का गुणनफल ज्ञात करेंगे। यह होगा छह बटे सात गुणा ऋण सात बटे छह बराबर ऋण एक। इसलिए ऋण एक दिए सवाल का जवाब है। अगला उदाहरण, परिमेय संख्या तीन बटे दस में कौन सी परिमेय संख्या जोड़ने पर परिणाम तीन बटे दस प्राप्त होगा? हम जानते हैं कि केवल शून्य ही ऐसी परिमेय संख्या है जिसे किसी भी संख्या से योग करने पर परिमेय संख्या में कोई बदलाव नहीं आता। इसलिए परिमेय संख्याओं के योग के लिए शून्य एक योज्य तत्समक यानी एडिटिव आइडेंटिटी कहलाता है। अब यदि हम तीन बटे दस में शून्य जोड़ेंगे तो परिमेय संख्या तीन बटे दस में कोई बदलाव नहीं आता, यानी कि वांछित परिमेय संख्या शून्य है।
अगला उदाहरण, निम्नलिखित को सरल कीजिए। यहाँ पहले हम गुणन की संक्रिया को हल करेंगे। सात बटे आठ गुणा दो बटे तीन को सरल करके हमें सात बटे बारह प्राप्त होगा। अब हम योग के क्रम विनिमेय गुण यानी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी की सहायता से संख्याओं का क्रम बदलेंगे और साहचर्य गुण यानी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी की सहायता से इनके इस प्रकार समूह बनाएँगे। इस कोष्ठक में हम देख सकते हैं कि तीन बटे चार और ऋण तीन बटे चार एक दूसरे के योज्य प्रतिलोम है, इसलिए इनका योग शून्य आएगा। इसी तरह इस कोष्ठक का भी योग शून्य ही आएगा। चार बटे नौ धन शून्य धन शून्य, चूँकि शून्य एक योज्य तत्समक है, इसलिए योग में चार बटे नौ के साथ शून्य का योग किया जाने पर परिणाम चार बटे नौ ही आएगा, इसलिए यहाँ परिणाम होगा चार बटे नौ। तो आज हमने देखे परिमेय संख्याओं के तत्समक और प्रतिलोम के उदाहरण। अगले वीडियो में इनसे जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाएँ देखेंगे।